नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel education news with Deepika में। दोस्तों, शिक्षा मित्रों को जून का मानदेय नहीं मिलता है, ये बात सभी लोग भली भांति जानते हैं। यानी कि शिक्षा मित्र जून में बेरोजगार हो जाते हैं और सिर्फ मई के मानदेय से ही अपने जून का खर्चा चलाते हैं। इस बात को लेकर कई बार आवाज उठाई गई कि शिक्षा मित्रों को जून का मानदेय मिलना चाहिए, लेकिन इसका कोई भी नतीजा नहीं निकला। बावजूद इसके कि सबको पता है कि जून माह में मानदेय नहीं मिलता है, शिक्षा मित्रों की किसी न किसी कार्य में ड्यूटी अवश्य लगा दी जाती है। ऐसा ही एक आदेश जो है वो हम लोगों को देखने मिला, जो कि बलिया का है और इस समय आपकी स्क्रीन पे है, आप देख सकते हैं। कार्यालय खंड शिक्षा अधिकारी बलिया, विषय दिव्यांग व्यक्तियों के यूडीआईडी कार्ड बनाने के संबंध में। कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बलिया के आदेश से पत्रांक संख्या इतने दिनांक 27 मई 2022 व जिलाधिकारी महोदय बलिया के आदेश क्रम में यूडीआईडी कार्ड बनाने हेतु पंचायत सहायक से समन्वय स्थापित कर उस ग्राम पंचायत ग्राम सभा में अवस्थित प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत शिक्षा मित्र की ड्यूटी रोस्टर के क्रम में लगाई जा रही है। आप संलग्न सूची रोस्टर के अनुसार उक्त कार्ड बनवाने में सहयोग करेंगे। यानी कि शिक्षा मित्रों को, बलिया के शिक्षा मित्रों को जून माह में यूडीआईडी कार्ड बनवाने के विषय में इनकी ड्यूटी लगाई गई है, जबकि ये बात सभी लोगों को पता है कि जून के मानदेय में शिक्षा मित्रों को कोई भी वेतन, कोई भी मानदेय नहीं मिलता है, वो बेरोजगार हो जाते हैं। उनकी संविदा जो है वो मई महीने में ही समाप्त हो जाती है। बावजूद इसके लगातार किसी न किसी कार्य में शिक्षा मित्रों को लगाया जरूर जाता है। अब यहाँ पे एक सवाल बनता है कि शिक्षा मित्र आखिर जून के महीने में अपना घर किस तरीके से चलाएं, जून के महीने में वो किस तरीके से अपने परिवार वालों को रोटी दें, और अगर वो इस कार्य से अलग भी कोई और कार्य करना चाहें एक महीने के लिए तो वो भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनकी ड्यूटी किसी न किसी अन्य कार्य में लगा दी जाती है। ऐसे में ये एक बहुत बड़ा सवाल बनता है कि एक शिक्षा मित्र परिवार मात्र दस हजार रुपये जिसको मानदेय मिलता है, वो एक महीने बेरोजगार रह के अपना परिवार किस तरीके से चलाए। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम शिक्षा मित्रों से जुड़ी सभी खबरें आपको बताते रहते हैं। धन्यवाद।